नमस्कार दोस्तों जिके स्टेडी दुनिया में आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में 20 क्वेश्चन आपसे डिस्कस किये जाएंगे जो की बॉयलर टॉपिक पे हैं तो 5 मिनट निकाल के इस कुईज में जरूब पार्टी स्पेट करें और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरू कर दें 50 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लें तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं कौश्चन नमबर वन वाइलर पे फीड चेक वाल को किस लाइन में लगाया जाता है दोस्तो काफी बार ये कौश्चन इंटर्वी में पूछा जाता है और इस प्रस्टन का सई उत्तर है फीड चेक वाल को बाइलर पे फीड वाटर पंप की डिस्चार्ज लाइन में लगाया जाता है और ये स्टीम ड्रम के बिलकुल पास में लगा होता है कौश्चन नमबर टू बाइलर पे किस टाइप के सेफटी वाल्व का प्रयोग जादातर किया जाता है दोस्तो इस प्रशन का उत्तर आपने देना है कि बाइलर पे मेकैनिकल स्प्रिंग लोड़ड सेफटी वाल्व का प्रयोग किया जाता है और इसको बाइलर के बिलकुल उपर लगाया जाता है वर्टीकल पुजिशन में कौश्चन नमबर थ्री वॉयलर की ट्यूब्स को उसके कौन से साइज से मापा जाता है दोस्तो काफी बार ये कॉश्चन भी एक्जाम में आ चुका है और इसका अंसर आपने देना है कि वॉयलर की ट्यूब्स को उसके ओडी यानि उसके आउटर डायमेटर से और उसकी thickness यानि उसकी जो boiler tubes की wall होती है उसकी मोटाई से उसको मापा जाता है Question number 4 Feed water pump का pressure कम होने का कारण क्या हो सकता है दोस्तो अगर आपके pump में बिल्कुल आवाज नहीं है और चलते चलते उसका pressure कम हो जाए तो इसका कारण क्या होता है दोस्तो इस प्रशन का आपने answer देना है कि ज्यादा तर pump की suction line में जो white type stinner होता है वो choke हो जाता है तो ये choking pressure को कम कर देती है तो हमें time to time suction line में जो stinner लगा होता है उसको साफ करते रहना है Question number 5 Boiler पे heavy ash कहां collect की जाती है दोस्तो वीडियो को like नहीं किया तो like जरू कर दे 50 like का target है इस वीडियो का और इस प्रशन का अपने उतर देना है कि boiler पे heavy ash ash chamber में collect की जाती है और ये जो ash chamber होता है ये furnace के बिल्कुल बाद में होता है और इसमें एक arch बनी होती है इस arch से flu gases टकराती है और जो heavy ash होती है वो ash chamber में गिर जाती है और यहाँ से इसको बाहर निकाल लिया जाता है question number 6 boiler पे mobrie का क्या काम होता है दोस्तो इस प्रशन का उतर आपने देना है कि mobrie boiler पे water level को control करने का काम करती है जब drum में पानी का level high हो जाता है तो feed water pump को cut out करवाती है low level पे feed water pump को start करती है और extra low पे अगर पानी का level extra low हो जाए तो boiler पूरे boiler को ये trip करवाती है और इसमें 3 coil लगी होती है question number 7 feed water pump का pressure, steam pressure से कितना ज़्यादा होना चाहिए दोस्तो ये भी काफी बार question interview में पुछा जाता है तो इस प्रेशन का उत्रा आपने देना है डेट गुना ज़्यादा मालीजिया आपका boiler का steam pressure 10 kg है तो आपने feed water pump का minimum pressure 15 kg पर cm के रखना है question number 8 अगर feed check wall का NRV फेल हो जाए तो क्या होगा दोस्तो अगर ये question आपसे पूछा जाए तो आपने इसका अंसर देना है जिर्शा में घुमा देता है तो इससे क्या होता है जो feed water pump होता है वो damage हो जाता है question number 9 power plant में सबसे बड़ा pump किसे कहा जाता है दोस्तो ये भी question का फिबार exam में आ चुका है और इसका अंसर आपने देना है कि power plant में सबसे बड़ा pump बोला जाता है boiler feed water pump को और इस pump को BFP के नाम से भी जाना जाता है question number 10 feed water pump का pressure steam pressure से ज़्यादा क्यों रखते हैं दोस्तो अगर ऐसा कोई question आपसे पूछा जाए तो आपने इसका अंसर देना है कि feed water pump का pressure इसलिए ज़्यादा रखते हैं boiler पे ID और FD fan में किस type के blower का प्रयोग किया जाता है दोस्तो अगर ऐसा कोई question आपसे पूछा जाए तो आपने इसका अंसर देना है centrifugal blower boiler पे ID और FD fan में centrifugal blower का प्रयोग किया जाता है question number 12 boiler में air flow को किस mechanical part के द्वारा control किया जाता है दोस्तो अगर ये question आपसे पूछा जाए तो इसका अंसर आपने देना है mechanical damper के द्वारा दोस्तो ID और FD fan की duct में damper लगे होते हैं जिनके द्वारा हम air flow को control करते हैं question number 13 boiler पे economizer किसकी heat से feed water को गर्म करता है दोस्तो ये question में interview में पूछा जाता है और इस प्रशन का उत्तर आपने देना है कि economizer hot flow gases की heat से feed water को गर्म करने का काम करता है question number 14 boiler tubes किस metal की बनी होती है दोस्तो ये भी कभी बार question exam में आ चुका है और इस प्रशन का सही उत्तर है कि जो boiler tubes होती है वो cast steel की बनी होती है question number 15 boiler furnace में कौन सा pressure maintain किया जाता है दोस्तो अगर ऐसा कोई question आप से पूछा जाए तो आपने इसका उत्तर देना है कि boiler के furnace में negative pressure create किया जाता है और ये pressure ID fan के द्वारा maintain किया जाता है question number 16 boiler पे सबसे बड़ा loss किसे माना जाता है दोस्तो ये भी एक काफी important question है और इस प्रशन का उत्तर आपने देना है heat loss in flu gases दोस्तो अगर flu gases की heat का हम proper utilize नहीं करेंगे तो इस loss को boiler पे सबसे बड़ा loss माना जाता है question number 17 economizer लगाने के boiler पे क्या फाइदे होते हैं दोस्तो economizer boiler पे accessories के तोर पे use किया जाता है और इस प्रशन का उत्तर आपने देना है कि economizer boiler की efficiency को improve करता है और fuel consumption को कम करने का काम करता है question number 18 boiler पे कितने mechanical safety wall लगाना जरूरी है दोस्तो अगर यह question आपसे पूछा जाए तो आपने इसका अंसर देना है कि boiler पे दो mechanical safety wall लगाना अनिवारी है question number 19 HRU की full form क्या होती है दोस्तो HRU की full form होती है heat recovery unit और यह boiler की accessories में आता है और boiler की efficiency को improve करने का काम करता है question number 20 दोस्तो इस प्रशन का उत्तर आपने comment करके बताना है तो question है कि आप boiler पे किस post पे काम करते हैं engineer है, foreman है, senior attendant है, junior attendant है या फिर fireman है, तो जल्दी से अपना answer नीचे comment करके बताएं और वीडियो अगर अच्छी लगिया तो जाते जादे वीडियो को like जरू कर दें और जादा से जादा इसको अपने दोस्तों के शाफ, whatsapp और facebook पे share करें और अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर लें thanks for watching